हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग कुछ छोटे प्रोग्राम एग्जाम्पल लेके जो अभी तक हम लोगों ने Data Types और Compound Data Types वगैरह पढ़ा है उस पर एक दो हम लोग छोटे प्रोग्राम बनाते हैं। तो देखिए, मान लीजिए जैसे ही दिया हुआ है, जैसे क्वेश्चन दिया है कि store and print all the vowels from the word Mississippi. Question क्या है? क्वेश्चन ये दिया हुआ है कि store store and print all the vowels and print all the vowels from the word, all the vowels from the word Mississippi, Mississippi. ठीक है, हमें क्या करना है, हमें इस मिसिसिपी वर्ड में जितने भी वॉवेल्स हैं इनको स्टोर करके प्रिंट करना है। ठीक, अब इसमें हमें क्या करना है कि सबसे पहले हमें एक लिस्ट की ज़रूरत पड़ेगी। We will use a list to store the vowels. तो हमें सबसे पहले एक लिस्ट की ज़रूरत पड़ेगी जिसमें हम वॉवेल्स को स्टोर कर सकें। ठीक, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, देखिए उसके लिए हम सबसे पहले हमने यहाँ लिखा वर्ड इज इक्वल टू, यहाँ हमने हमने वर्ड लिख दिया मिसी और सीपी। ठीक है, ये हमने स्टोर कर दिया। दूसरा एक हमने लिया लिस्ट वॉवेल्स के नाम से, और इसको अभी क्या है, अभी ये एम्प्टी लिस्ट है, तो दैट इज वॉवेल। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, वॉवेल्स डॉट अपेंड यूज करेंगे। तो हमने लिखा वॉवेल्स डॉट अपेंड, ठीक है, और इसमें हमने कहा कि वर्ड, और हमने यहाँ से लिखा वन और टू। ठीक है, ये हो गया। उसके बाद फिर हमने कहा वॉवेल्स डॉट अपेंड, ये हमने लिखा वॉवेल्स डॉट अपेंड, फिर हम लिखेंगे वर्ड, और ये कहाँ से स्टार्ट होगा, फोर फाइव। ठीक, उसके बाद फिर नेक्स्ट हम लिखेंगे वॉवेल्स डॉट अपेंड, ये हो गया वर्ड सेवन कॉमा एट, ठीक है। फिर नेक्स्ट हमने लिखा वॉवेल्स डॉट अपेंड, ये हो गया वर्ड और टेन, टेन कॉलन इलेवन, ठीक है। तो इस तरह से क्या होगा कि हम सारे वॉवेल्स को जो भी हमारे मिसिसिपी वर्ड में अवेलेबल है वो सब हम स्टोर कर लेंगे। और उसके बाद जब इसको हमें प्रिंट करना है तो हम लिख देंगे प्रिंट और यहाँ हम लिख देंगे वॉवेल्स। तो इससे क्या होगा कि सारे वॉवेल्स को स्टोर करके और इसको हम प्रिंट कर सकते हैं। तो सारे वॉवेल्स जो मिसिसिपी वर्ड में जितने भी वॉवेल्स अवेलेबल हैं वो हमारे प्रिंट हो जाएंगे। अब इसमें देखिए यहाँ पे जो हमने vowels equal to empty list declare की हुई है, तो इसको चाहे तो आप समझने के लिए यहाँ पे ऐसे कमेंट लाइन में लिख, लिख सकते हैं कि ये क्या है, this is empty list, clear. तो इस तरह से आप मिसिसिपी वर्ड में जितने भी वॉवेल्स अवेलेबल हैं उनको एक लिस्ट में स्टोर करके और आप उनको प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है। एक और एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए से-, सेकंड एग्जाम्पल में क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन ये दिया है कि extract the phone numbers of a, या क्वेश्चन ये दिया हुआ है कि given a postal address, given a postal address, ठीक है, extract its fields and print, extracts its field and print, ठीक है। अब देखिए इस क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे। सबसे पहले हमने एक एड्रेस लिया, तो मान लीजिए एड्रेस नाम से हमने वेरिएबल ले लिया एड्रेस, इसके अंदर हम कोई एक एड्रेस जो है वो स्टोर करते हैं। तो हमने कहा इनिशियलाइज ही कर दे रहा है, तो मान लीजिए हमने कहा कि से one two three comma new Kidwai Nagar, new Kidwai Nagar, ठीक है। उसके बाद हमने कहा नियर हनुमान टेम्पल, ठीक है। फिर हमने कहा नियर से हमने लिखा, या नियर मान लीजिए कोई स्कूल लिख, नियर हमने कहा कि एबीसी स्कूल, यहाँ हमने लिखना लखनऊ उत्तर प्रदेश, लखनऊ उत्तर प्रदेश, और यहाँ पे हमने दे दिया से उसका मान लीजिए कोई भी पिन कोड हमने दे दिया two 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 zero zero one, ये हमने एड्रेस इसके अंदर स्टोर कर दिया। अब हम क्या करेंगे कि इसको हमें एड्रेस को स्प्लिट करना है, तो हमने क्या किया, हमने इस तरह लिखा plot number comma address line one, address line one, फिर हमने लिखा एड्रेस लाइन टू, फिर हमने लिखा सिटी, फिर हमने लिखा स्टेट, और फिर हमने लिखा पिन कोड। ठीक है, इज इक्वल टू, तो इज इक्वल टू में हमने क्या किया कि एड्रेस जो है हमारा उसके हमें स्प्लिट करना है, तो डॉट हमने लिख दिया स्प्लिट, ठीक है, और स्प्लिट कहाँ से करेंगे, हमने यहाँ लगा दिया कॉमा। तो जहाँ जहाँ कॉमा आएगा, जैसे देखिए यहाँ कॉमा है तो ये वन टू थ्री प्लॉट नंबर में चला जाएगा, फिर new Kidwai Nagar address line one में, फिर कॉमा के बाद फिर new ABC near ABC school address line two में, फिर लखनऊ सिटी में, फिर उत्तर प्रदेश स्टेट में, और फिर ये पिन कोड इसमें। तो इस तरह से ऑटोमेटिकली बाय डिफॉल्ट इन वेरिएबल्स में ये वैल्यू चली जाएगी। अब उसके बाद मान लीजिए जैसे आपको सिटी प्रिंट करना है या पिन कोड प्रिंट करना है, तो सिंपली आप यहाँ लिखेंगे प्रिंट, ठीक है, प्रिंट में आपने लिखा pin code is equal to, यहाँ आपने कोट्स क्लोज किया, कॉमा लगाया और यहाँ लिख दिया पिन कोड। तो ये जो पिन कोड इसके अंदर, ये वाला जो पिन कोड था triple two zero one double zero one, ये यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। ऐसे सिटी आपको प्रिंट करना है तो यहाँ आप कह देंगे प्रिंट, यहाँ आपने लिखा city is equal to quotes close comma, यहाँ आपने लिख दिया सिटी। तो सिटी यहाँ पे आप क्या स्टोर हुआ था, लखनऊ, तो यहाँ लिखा हुआ आ जाएगा city is equal to Lucknow. तो इस तरह से आप जो है मल्टी फील्ड्स को एक कमांड से आप इसको स्प्लिट कर सकते हैं। क्लियर। अब इसके बाद मान लीजिए एक एग्जांपल और ले लेते हैं, से अब इसमें क्वेश्चन क्या कह रहा है कि extract the phone number of a friend from a directory. मतलब क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है कि extract the phone number of a friend, the phone number of a friend from a directory, from a directory. मतलब किसी डायरेक्टरी से हमें अपने फ़ोन नंबर, फ्रेंड का फ़ोन नंबर एक्सट्रैक्ट करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये होगा कि we will implement a directory using a dictionary. सबसे पहले हमें क्या करना होगा, हमें एक डायरेक्टरी बनाना होगा। सबसे पहले we will implement a directory using a dictionary with its key as the friend's name and its value as the friend's phone number. यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि we will implement a directory using a dictionary. एक डिक्शनरी का यूज करके पहले हम डायरेक्टरी बनाएंगे, और डायरेक्टरी कैसे बनाएंगे कि with its keys, with its key as the friend, key as the friend's name and its value, value as the friend's phone number, phone number यानी की फील्ड जो बनाएंगे फ्रेंड के नेम को और इसकी वैल्यू को बनाएंगे इसका फोन नंबर। तो इसको हम कैसे करेंगे, इसको देखिए इस तरह हम लिखेंगे, जैसे हमने लिख-, यहाँ पे लिखा फोन ऑफ, ये हमने एक वेरिएबल बना दिया, ठीक है, is equal to, is equal to के बाद हमने ये लगाया करली ब्रेसेस, फिर हमने लिखा कि से सपोज कीजिए कोई नाम, कोई भी नाम मान लीजिए हमने लिखा अमन, ठीक है, उसके बाद हमने ये फ़ोन नंबर दे दिया, से कुछ भी ले लीजिए, हमने कहा कि nine four one two three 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 three, दो दो चार दो छः दो आठ दो दस, ये हो गया। फिर ऐसी हमने दूसरा, दूसरी एंट्री की तो हमने दूसरा नाम लिया से आकाश, इस तरह। फिर इसका हमने नाम एंटर कर दिया, तो मान लीजिए इसका नंबर ले लिया नाइन एट, फिर एट एट, एट एट, फिर एट एट और फिर एट एट, ठीक है। तो दो चार छः आठ दस ये हो गया। उसके बाद मान लीजिए हमने तीसरा नाम एंटर किया, तीसरा नाम हमने एंटर कर दिया ए बी, ये किया हमने, और फिर इसका हमने वैल्यू, इसकी वैल्यू दे दी, ठीक है। अच्छा, ये जो कोट्स आप क्लोज कर रहे हैं इसको यहाँ पे कीजिए, अमन हो गया, ये आकाश हो गया, ठीक है, इसकी वैल्यू यहाँ पे हो गई। ये कोट्स यहाँ से हटाइए, इसकी ज़रूरत नहीं है। फिर यहाँ पे आप करेंगे ये ए बी हो गया। अब ए बी का मान लीजिए फ़ोन नंबर हो गया सेवन सेवन, ये सब हाइपोथेटिकल फ़ोन नंबर है, इसका किसी भी जो है रियल व्यक्ति से या उससे कोई रिलेशन नहीं है, खा-, खाली फॉर एग्जांपल मैं आपको दे रहा हूँ। तो ये हो गया आपका, ठीक है। ये मान लीजिए हमने डायरेक्टरी क्रिएट कर ली फ़ोन ऑफ के नाम से। अब हमें क्या करना है, हमने एक वेरिएबल में लिया फ्रेंड इज इक्वल टू और हमने लिखा इनपुट, और इन, इनपुट पे हमने कहा enter a friend, enter a friend name, इसको इस तरह लिखेंगे फ्रेंड नेम, ठीक है। यहाँ पे हमने किसी फ्रेंड का नेम एंटर कर दिया, ठीक है। अब इसमें क्या होगा कि जब हम प्रिंट कराएँगे इसको, तो हमने लिखा print the friend's phone number is, the friend's phone number is, quotes closed comma, ये हो जाएगा फोन ऑफ से वहाँ फ्रेंड निकाल लेंगे, फोन ऑफ, <clears throat> और यहाँ से हम वो फ्रेंड की वैल्यू निकाल लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से क्या होगा कि <clears throat> जो हम फ्रेंड का नाम यहाँ पे देंगे वहाँ से फ़ोन ऑफ में उसकी जो मान लीजिए हमने यहाँ पे दिया अमन, तो अमन का ये जो वैल्यू हमने दी हुई है वो यहाँ पे प्रिंट हो जाएगी कि the friend's phone number is this. या हमने दिया है ए बी, तो ए बी की जो वैल्यू यहाँ पे दी हुई है वो यहाँ पे the friend's phone number is ये double seven double seven double seven इस तरह लिखा हुआ आ जाएगा। तो इस तरह से हम ये जो Compound Data Types हैं इनका यूज़ करके काफ़ी चीज़ें जो है बहुत ईजिली कर सकते हैं। तो आई होप कि आपको ये एग्जाम्पल क्लियर हो गया होगा। अगर कोई डाउट्स या कन्फ्यूजन है तो कमेंट लाइन में कमेंट करके पूछिए। और अगर आपको वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिल सके। Thank you.